नमस्ते भारत मैं हूँ भुमिका महता अपने देश की बेटी और अपने भाय की बहन सुषान सिंग राजबूद की बहन काफी दिनों के बाद मैं वीडियो बना रही हूँ जसने मेरी लास्ट वीडियो देखी होगी शायद जो मेरी तब्लित को पहचानते हैं मुझे पहचा है मैं थोड़ा सा फेस पे कुछ करके मैं ऐसे बैठी हूँ ता कि ठीक ठाक लगूँ एनिवेस ये तो भी मेरी बात मैं आप सब के साथ कुछ शेर करना चाहती हूँ यहां कोई अपडेट नहीं दे रही हूँ लेकिन एक थौट प्रसेस जो मेरे दिमाग में आ रहा है अभ भाई सुषान सिंग राजपूत की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में एक प्रशन जरूर आता है कि उसकी बहने क्या करती हैं लास्टो लास्ट वीडियो में मैंने बात भी करी थी श्वता किरती श्वता सिंग किरती की बात करी थी जो कि सुषान की बहन है one of the sister बट यह ब बहने हैं कहां सबसे बड़ा प्रशन आता है क्योंकि यह बहने बहुत कम दिखती है एक बहन दिखती है सुप्रीम कोट में लॉयर है जो प्रैक्टिस भी नहीं कर रहे थी अच्छान करने लगी अपनी दुकान शुरू करने लगी दुकान इसलिए जादा अच्छा से चलन पर हो क्कि बहने करने हैं यह बोल को लगता है के वोकील है राजपूत की बहन के है नाम से तो वो कुछ भी ओ में कुछ भी बोल सकते है लेकिन क्या आपको आईडिया है कि आप दो साल के बाद जागी थी आप दो साल के बाद जागी थी आपने एक दो प्रोटेस्ट करें उसके बाद आप वापस से बैड गई आपने 2022 में एक पोस्ट लिखा था सुमित अपारिक को उसके बारे में थोड़ी बात करना चाहती हूँ, हमारे बहुत ही एक अच्छे यूट्यूबर है, जो आप सब जानते ही हैं, बहुत अच्छे यूट्यूबर में मानती हूँ उनको, और वो हर एक पॉइंट को डिसकस करते हैं, निलेश जी के बारे में, निलेश जी को वो अ कहती हूं लेकिन कुछ ऐसे ऐसे यूट्यूबर्स है जो अपने धंदे के लिए सुषान सिंह राजपूत का नाम लेते हैं ऐसे तो आए दिन बॉलिवूट की स्टोरीज डालते हैं बस एक नाम बोलते हैं 21st को डाल दी एक वीडियो 14 जून को डाल दी एक वीडियो SSR SSR और वो बहुत नामी है तो बहुत सारे जो सब्सक्राइबर्स है उनके उनको मिल जाता है एक टॉपिक लिए आप किस के लिए आप किस पॉइंट अफ यू से उस इनसान की वीडियो देख रहे हो और वो कितना जानता है वो सिफ उपर-उपर की बाते करता है अपनी वीडियो बनाता है वो भी चुनिंदा डेट्स पर क्या वो हमारी तरह लड़ाई कर रहा है क्या वो हमारी तरह तूटा है हमारी तरह रोया है हमारी तरह प्रे करता है हमारी तरह रोता है हमारी तरह हसता है वो भी सुशान सिंग राजपूत के लिए लोगों का कहना है कि आरे यार त ना पैसा है तो दे दो यार, मैं वैसे भी काम नहीं करती हूं, मुझे काम आ जाएगा। क्या पैसा कमालिया, क्या पैसा कमालिया बक्वास करते रहते हो। कुछ जानते भी हो, अपनी खयाली पुलाव की दुनिया से बाहर निकलो। दूसरी बात, एक कैंड अफ पोस्ट मिला है, जो 2022 का है, और वो पोस्ट समिता पारिक के लिए है, फ्रॉम प्रियंका सिंग, सुशान की बहन, जो सुप्रीम कोर्ट में लड़ाई करती है, अपने दावे करती है, सुशान के लिए नहीं, सुशान के लिए उसने एक मात्र भी कोई पेर नहीं उठाया, कोई भी ऐसा, जिस कहते हैं, कंप्लेंट दर्ज करना, या फिर कोई केस दर्ज करना, अगर मैं लॉयर होती है, और वो भी सुप्रीम कोर्ट की लॉयर होती, तो मैं बहुत कुछ करती, बहुत कुछ करती, खाली दंगे फसाद, क्या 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 अगर आप सुशान की बहन होना चाहते हो ना तो उसके जस्टिस के लिए लड़ाई करो यहाँ पर हर बार एक नाम आता है इस केस में स्मिता पारिक स्मिता पारिक आप सबको पता है बहुत अच्छी दोस कहलाती है अपने आपको हमारे सुशान ने नहीं कहा बट उसने अपने तरफ से यह जताया है संदीप सिंग की तरफ के भाया हम तो बहुत अच्छे दोस्ते I was the best friend of सुशान सिंग राजपूत जब सुशान के साथ ऐसा कुछ हो रहा था तब तुम कहा थी वो नहीं थी वहाँ क्योंकि उसे हम लोगों ने questions किये हैं हम लोगों ने उसको बार बार point out किया है कि तुम कहा थी तुमने ऐसा क्यों कहा तुमने वैसा क्यों किया और हमें बहुत कुछ पता है उसके बारे में और Smita Parikh को बहुत कुछ पता है Smita Parikh के ही NGO से वो छोटी सी बच्ची जो अब तक गयब है वो थी जो सुशान के घर पे थी ये जाहिर है कि हमारे पास जो जो सबूत थे वो सबूत अब हमारे से मिठ चुके हैं खरीदे हुए जो so called police वाले है, so called police वालो ने सबूतों को फेक दिया है क्योंकि उद सबूतों से पता चलता कि क्या trap है लोग काफी ऐसे भी यूट्यूबर्स है जिन्नोंने ये कहना शुरू किया है कि और क्या बकवास करे हो आदित्य ठाकरे, आदित्य ठाकरे, वो तो पकड़ा जाएगा ही, आदित्य ठाकरे को पकड़ लिया गया है, और ये और कोई नहीं, ये गनेश, जो है, खुदको सुषान का बहुत अच्छा दोस मानता है, हो सकता है, बहुत पहले, एमोशनल दिखा, बहुत मासूम लग रह क्या कर रहो यार, what are you doing, कितनी बखवास करते हो यार, कितनी बखवास, मतलब मुझे सही मैं जब पहली बार सुनी उसके बारे में, कि वो ऐसी ऐसी अफ़ाय फैला रहा है, कि घर से आदित्य ठाकरे को पकड़ के ले जाया गया है, I was so happy, और वाई, ये अपडेट मेरे पास क्यों नहीं है, ये पता क्यों नहीं चला मुझे, जहां मैंने ये वीडियो देखने की कोशिश की, पूरी वीडियो में सिर्फ उसने अपने गोणगान गाये हैं, और कुझ भी नहीं था, कोई एक तिनका सा भी नहीं था, जहां पर आदित्य ठाकरे की बात हो, बले उसका जो टाइटल था, उसमें ये था के आदित्य ठाकरे को पकड़ के ले गई पुलिस, बट उसमें कुछ भी नहीं था, ऐसा कुछ भी नहीं था, तो ऐसी ऐसी अफ़ाय जो फहलाते हैं उनको सीरिस्टी दो तमाचे मानने को मन करता है, मन करता है उनका मरर कर दू, मेरे को पुरानी पुरानी खबरे चला देते हैं, SSR के नाम पर SSR ने ये किया, SSR ने वो किया, SSR को भूल जाओ, उपर से उसकी बेहने, जिनके बारे मैं बात कर रही हूं, उस बेहनों ने, एक ने, प्रियंका सिंग ने, 2022 के पोस्त में लिग दिया, You are a backstabber, Smita Parik को, You are a backstabber, उसने ये बताया कि तुम धोकेवाज हो, तुम पीचे सवार करने वाली ओरत हो, और वहीं पर ही, Shweta Kirti, Shweta Singh Kirti, दूसरी बेहन ने, उसका हाथ थामकर, 3rd Feb को, अपनी बुक लॉंच करी, और वो भी कैसी बुक? उसने अपने भाई के नाम पर लॉंच करी, कि एक इनसा अमेरिका से बैट के वीडियो कॉलिंग भी होता है, अगर तुमको इतना पेन था, और ये औरत, ये Shweta Singh Kirti, ये आती है भारत में, और भारत में कब आती है? कोई अपने भाई के तीथी के दिन, या बर्डे के दिन नहीं आती है, अपनी बुक लॉंच करने आती है, और ल दोशी ठहराते हैं, तो ये आप क्या कर रहे हो, आपके भाई के दोशियों के साथ, आरोपियों के साथ आप बैट के बुक बेच रहे हो, और कितना अच्छा धंदा करती है, ये सोचो, अपने भाई के नाम पर ये कितना सुन्दर धंदा करती है, ये कही ना कहीं आपको य मेरा भाई मर गया है, this, that. उसको भूल जाओ, अब उसके गुणाकारों को मैंने माफ कर दिया, तू होती कौन है माफ करने वाली? तू होती कौन है? तू कुछ भी नहीं है, तू उसके नाखून बराबर भी नहीं है. बेहन तो छोड़ो तो उसके नाखून बराबर भी नहीं है बेहन ऐसी है तो फिर मुर्डर उसको तो और भी मज़ा आ रहा है रिया चक्रवर्टी को क्यों नहीं बुला लिया तुमने उसको भी अपनी बेहन बना लो ऐसे backstables हो तुम लोग ऐसे backstables हो यहां तो लग रहा है कि पूरा खेल तुम अपनी बेहनों तुम लोगों ने लगाया हुआ है अपने जगडों के लिए यहां पर सुशान के लिए क्या कर रहे हो तुम लोग रत्ती भर भी कुछ नहीं कर रहे हो सब अपना अपना इगो शांत कर रहे हो साटस्फाइड कर रहे हो अपने इगो को करना बंद करो SSRN के emotions से खेलना बंद करो और हम जैसे काफी SSRN जो बेवकूफ है मैं seriously बेवकूफ ही कहती हूँ क्योंकि आप लोग उनको इतना emotions में इन गधियों ने डाल दिया कि आपने इसकी books भी खरीट डाली इसकी books मतब वाउ बेस्सेलर बना दिया इसको क्यूँ? आपको ये ध्यान नहीं आ रहे है आपको दिमाग में नहीं आ रहे है कि ये लोग लूट रहे हैं हमारे भाई के नाम से अपने भाई के लिए उन्होंने कुछ नहीं किया ऐसे बहुत सारे भाई वैन है जो एक दूसरे को खाली करते हैं उनमेंसे ये एक है अपने भाई के मरने के बाद उसका नाम यूज करके अपना धन्दा चला रही है और मैं कहना चाहती हूँ बिकनी वाला जो पोस्ट मैं हमेशा बोलती हूँ कि ये बिकनी में अपने पोस्ट डाली थी जब सुशान मर गया था जब सुशान का मर्डर हुआ था जब हम लोग तफरा तफरी में और चिला रहे थे, स्क्रीम कर रहे थे, शाउट कर रहे थे, we want justice, we want justice करके, तो ये बहन जाकर बाहर किसी देश में, प्रदेश में घूम रही है, ब्रहमन कर रही है, वहाँ पे बिकनी में फोटो डाल रही है, अगर आपको नहीं पता है, आपने नहीं देखा है, इसका मतब ये तो नहीं, कि मैं जो कह रही हूँ, वह गलत हो सकता है, यहाँ आपको ये समझना है, कि कहीं ना कहीं, एक शरम पैदा हुई होगी, जिसकी वज़े से वह पोस्ट डिलीट किये गए है, I'm so sorry and I'm so buddhu, I will say, काश मैंने वह पोस्ट, मतब मैंने capture किये होते, तो मैं भी बता सकती कहीं सबूत है, मैं ऐसे ही गुस्सा नहीं होती, मैं ऐसे ही बकवास कोई नहीं कर रही हूँ, मैं जान कर मेरा गुसा ये है कि आज मैं खूंग के रिष्टे से कुछ भी नहीं हूँ लेकिन मेरे अंदर जो चलता है सुशान के लिए उसकी बहनों में नहीं चलता है अगर मैं सुप्रीम कोट की लॉयर होती मैं इतनी बड़ी पोस्ट में होती तो मैं उस पोस्ट को यूज करके कुछ अच्छा करती जस्टिस के लिए फाइट करती ये ग्रूपिजम करने का मुझे कोई ही शौक नहीं है मेरी जिन्दगी में बहुत सारे ग्रूपिजम हो रहे हैं मेरी जिन्दगी में बहुत साई स्ट्रेस हो रहे हैं बट कही ना कही ऐसा कुछ ढूंती हूँ जहां पर मैं सुशान के लिए बात कर सकूँ और जहां सुशान के लिए और सुशान के फॉर में बात कर सकूँ उसके justice के लिए उसके दिशा के लिए एक अच्छी एक प्यारी सी लड़की एक फूल को अपने तोड़ दिया वैसी condition उ तो सोच के मन डर जाता है, भयानक स्थिती हो जाती है इंसान की, और यहां पर यह लोग को अपना धंदा चालू करना है, आप मुझे बताईए आपको कहसा लगाई है, सब सुनकर आप, आज कोई अपडेट नहीं थी, लेकिन एक दिल से दिल तक बात पहुचाईए, I don't know कित motivation मैं आपको जरूर देना चाहती हूं कि हम एक होकर बहुत कुछ कर सकते हैं, और हमें इनकी बहन होने की जरूरत नहीं है, बाइ, बलट, यह और दिल, दोनों उमीदों से भरा पड़ा है, और वो उमीद तब तक रहेगी, जब तक जस्टिस नहीं मिले, और जस्टिस जरू मिलेगा, we want just